गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग आपका लास्ट टाइम डिस्कस कर रहे थे ग्रेडियंट्स के बारे में। उस ग्रेडियंट डिस्कस में मैंने आप सभी से कुछ बातें डिस्कस की थी, जहां मैंने बताया था कि हम आपकी जो ग्रेडियंट है वो कैसे लगा सकते हैं। अब इसमें स्टूडेंट्स हम लोग ने लास्ट में जब हम लोगों ने डिस्कस किया, डिस्कस में हम लोगों ने ये साथ जो ग्रेडियंट डिस्कस किया उसमें मैंने बताया था कि इस ग्रेडियंट में क्या होता है। ये जो ग्रेडियंट हम लोग लगा रहे थे अभी तक वो रेडीमेड ग्रेडियंट था। रेडीमेड ग्रेडियंट का मतलब होता है स्टूडेंट्स, ये आपका अपने आप जो पहले से ही प्री डिफाइंड ग्रेडियंट्स थे हम उनको यूज़ कर रहे थे। अब क्या है स्टूडेंट्स, अब इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि हम लोग एक न्यू ग्रेडियंट कैसे क्रिएट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, एक न्यू ग्रेडियंट कैसे क्रिएट करते हैं इसके बारे में हम आप लोग को बात करने जा रहे हैं। फर्स्ट इज क्लिक विंडो। आपको वहाँ जाना है जहाँ पे आपने ग्रेडियंट स्टार्ट किया था, वहाँ पे आपको विंडो पे क्लिक करना है। विंडो आपको ऊपर साइड दिख जाएगा फाइल में, एंड फिर वहाँ पे आपको कलर मिक्सचर में क्लिक करना है। किस पे क्लिक करना है? कलर मिक्सर पे। कलर मिक्सर पे क्लिक करने के लिए अगर आप उसको इस तरह से ओपन नहीं करना चाहते हैं, आप शॉर्टकट यूज़ करना चाहते हैं, तो आप शिफ्ट प्लस एफ नाइन का यूज़ कर सकते हैं। इससे आपका कलर मिक्सर डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। फिर है third, at the right hand side of the window the colour mixer panel will open. जो राइट हैंड साइड होता है आपकी विंडो का, वहाँ पे कलर मिक्सर पैनल आपका ओपन हो जाएगा। जैसे ही आपका कलर मिक्सर का मिक्सर का पैनल ओपन होता है, आप वहाँ पे क्या कीजिए, टाइप फील्ड में सिलेक्ट कीजिए सॉलिड। फिल्स में क्या क्या अवेलेबल होते हैं टाइप्स वो देख लीजिए। सॉलिड है, लीनियर है, रेडियल है, बिट मैप है, नन है। तो आपको यहाँ पे सॉलिड क्लिक करना है। आरजीबी का जो मतलब होता है स्टूडेंट्स इसमें वो होता है red, green and blue. Various colours are formed by mixing these colours. Different different colours बनते हैं इन तीन कलर्स के मिक्सअप से। You can also use colour composition given in the colour palette. यहाँ पे आपको कलर पैलेट में डिफरेंट डिफरेंट कलर्स दिए होंगे, आप उनका कलर मिक्सर यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए, to make your object colourful you can add many markers. आप यहाँ पे स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट मार्कर्स का यूज़ कर सकते हैं आपके अपने ग्रेडियंट को और भी ज़्यादा कलरफुल बनाने के लिए। On the gradient bar click and shift the colour markers left और राइट। क्या करना है, आपके ग्रेडियंट बार को जो मार्कर्स होते हैं लेफ्ट और राइट में शिफ्ट करना है। To add marker move your mouse pointer near gradient bar. आपको क्या करना है, ऐड मार्कर ऐड करने के लिए आपको जो आपका माउस है का पॉइंटर है उसको ग्रेडियंट बार के नीचे आपको मूव कराना है। स्मॉल प्लस साइन जो होगा वो आपको अपीयर हो जाएगा आपके माउस के नीचे। Then click to add marker, to remove marker drag it to off the gradient bar. Click करने के लिए क्या करना है, अगर आपको ऐड करना है तो आप ये जैसे प्लस साइन आया आपका, आपको आपका माउस ग्रेडियंट बार पे ले जाना है, प्लस साइन शो हो जाएगा, आप उससे फिर ऐड कर सकते हैं डायरेक्टली। अगर आप ऐसे ऐड नहीं करना चाहते हैं, आप इसको रिमूव करना चाहते हैं, रिमूव करने के लिए क्या होगा, ग्रेडियंट बार से अपने माउस को दूर हटा लीजिए, आपका रिमूव हो जाएगा। तो सेव करने के लिए न्यू ग्रेडियंट को जो सेव करने के लिए एक small triangle at right hand corner of a colour panel. Colour panel के नीचे आपको देखिए एक राइट हैंड कलर का ड्रॉप डाउन मेन्यू होगा, वहाँ पे click add swatch, S watch ऐसा लिखा हुआ है, देखिए आप उसको, उस पर क्लिक करना होगा आपको। आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे आपका जो न्यू ग्रेडियंट है वो आपका ऐड हो जाएगा ग्रेडियंट लिस्ट में उस डॉक्यूमेंट के लिए। सो स्टूडेंट्स, ऐसे आप एक न्यू डॉक्यूमेंट के लिए एक ग्रेडियंट क्रिएट कर सकते हैं। अब आइए देखते हैं how to select objects in Flash. Anything you draw और create on a Flash document is called object. जो भी ऑब्जेक्ट आप ड्रॉ करते हैं या फिर आप उसको बनाते हैं वो आपका अपने आप बन एक ऑब्जेक्ट कहलाता है। ऑब्जेक्ट के जो होते हैं वो दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है स्ट्रोक एंड दूसरा होता है फिल। स्ट्रोक का आपका ऑब्जेक्ट होता है आउटलाइन एंड फिल जो होता है वो जो इनसाइड का पार्ट होता है। If you move fill and border apart you will get two shapes. अगर हम फिल और बॉर्डर को, आउटलाइन को दो डिफरेंट डिफरेंट पे मेक कर लें तो आपको दो शेप्स मिल जाएंगे। सिलेक्शन इस टूल जो होता है उसके थ्रू आप इन टूल्स को सिलेक्ट करते हैं, इन ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करते हैं एंड फिर आपको ऑब्जेक्ट्स को हटाते हैं वहाँ से। उसके लिए देखिए स्टूडेंट्स थ्री स्टेप्स हैं। First click the selection tool, selection tool पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद आपको उस मार्कर पे ले आना है, उस ऑब्जेक्ट पे लेके आना है अपने माउस को जहाँ से आप इसको, जिस ऑब्जेक्ट को आप रिमूव करना चाहते हैं या हटाना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए एंड लेफ्ट माउस बटन की हेल्प से ड्रैग कीजिए, फिर रिलीज़ कर दीजिए। आप देखेंगे कि आपका जो ऑब्जेक्ट है वो अपने आप मूव कर रहा है जैसा आप चाहते थे। सो स्टूडेंट्स, इस तरह से आपका ऑब्जेक्ट फ्लैश में मूव करता है। इसके अलावा क्या है स्टूडेंट्स, यहाँ पे नेक्स्ट टाइम मैं आपको और भी चीज़ें बताऊंगा। हम होल ऑब्जेक्ट को कैसे क्लिक कर सकते हैं, सिर्फ बॉर्डर को कैसे क्लिक कर सकते हैं, इस तरह से हम आपका क्लिक करके बताएंगे। बट अभी के लिए इतना ही, थैंक यू।